नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। अम्बिका कालना राजबाड़ी देख लेने के बाद अब इस प्रांगण से बाहर निकलूंगा और यहाँ आप देख सकते हैं सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया गया है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के द्वारा। इस प्रांगण से निकल करके जैसे ही एक रोड क्रॉस करेंगे, रोड के सामने ही आप लोगों को दिख रहा होगा कैमरे में 108 शिव मंदिर। 108 नंबर क्या है ये मैं बताऊंगा। और ठीक रोड के दाहिने साइड में 108 शिव मंदिर और बाएं साइड में राजबाड़ी, अम्बिका कालना राजबाड़ी, ये मेन पथ है। और इस मेन पथ में यहाँ मैं थोड़ा और नज़दीक चलूँ, यहाँ पर रथ है। रथ पूजा में इस रथ को सजाया जाता है। बलराम, सुभद्रा और जगन्नाथ की यात्रा निकलती है। ये आप देख सकते हैं मेरे राइट साइड में 108 शिव टेम्पल और लेफ्ट साइड में राजबाड़ी। चलिए एंट्री करते हैं, प्रवेश करते हैं। यहाँ कैसे आए ये बहुत आसान है, बहुत सारे इंफॉर्मेशन है। ये कोलकाता से लगभग 80 किलोमीटर दूर है। आप ट्रेन से भी, बाय रोड भी इसमें आ सकते हैं। देखिए 108 शिव टेम्पल, यहाँ पर एक बोर्ड लगा हुआ है और इस पर डिटेल्स कुछ इसमें लिखा हुआ है। तो अंदर की तरफ प्रवेश कर रहे हैं। ये 108 जो नंबर है ये हिंदू पौराणिक कथाओं में एक आध्यात्मिक संख्या है और इस संख्या का बड़ा इंपॉर्टेंस है। देखिए दो रो में यानी कि दो वृत्ताकार रूप में ये शिव टेम्पल यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। एक बड़ा वृत्त है जिस बड़े वृत्त में 74 टेम्पल हैं और छोटे वृत्त में यानी भीतर की तरफ 34 टेम्पल है। मैं धीरे-धीरे आप लोगों को बताऊंगा क्या है इसका इतिहास और किस तरीके से इस 108 शिव मंदिर का निर्माण किया गया। वास्तुकला का चमत्कार। और ये आप देख सकते हैं कि जो बाहर के वृत्ताकार मंदिर हैं, जो शिव टेम्पल हैं, इसमें एक शिवलिंग व्हाइट और दूसरा ब्लैक, फिर व्हाइट फिर ब्लैक। देखिए ये इसी तरीके से क्रम है। ये जितने भी 74 टेम्पल्स हैं इनमें एक में ब्लैक शिवलिंग है, दूसरे में व्हाइट पत्थर का यानी काले पत्थर का और सफ़ेद पत्थर का शिवलिंग है। ये इस तरीके से ए, <clears throat> इसकी कुछ कहानी है। ऐसा कहा जाता है कि राजा तिलक चंद्र की विधवा पत्नी रानी विष्णु कुमारी को ये स्वप्न आया कि भगवान शिव का मंदिर वे बनवाएं। तो इस मंदिर का निर्माण महाराजा तेजचंद्र बहादुर ने 1809 ईस्वी में इस मंदिर का निर्माण कराया। ये एक तरीके से इसे नौ कैलाश या 108 शिव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। गुंबदकार वास्तुकला वाले और अचला ईंटों से बना है। ये सारे के सारे जो मंदिर हैं वो अचला ईंटों के बने हैं और अद्वितीय एक संयोग बोलिए या वस्तु वास्तुकला बोलिए। मैं आप लोगों को जब भीतर ले जाऊंगा तो अभी तो हम लोग 74 टेम्पल्स को किनारे किनारे कवर कर रहे हैं। अभी हम जब अंदर हम प्रवेश करेंगे तो उसमें बताएंगे आप लोगों को कि उसमें 34 टेम्पल हैं और बीच में केंद्र में एक कुआं स्थित है। तो ये 108 मैंने बताया आप लोगों को कि एक पौराणिक कथाओं में एक आध्यात्मिक संख्या है और यह शिव टेम्पल उसी 108 ऐसा ही एक 108 इन्हीं राजा का बनवाया हुआ बर्धमान, ये भी बर्धमान पूर्वी बर्धमान जिले में ही है, लेकिन ये अम्बिका कालना में है। और वो बर्धमान स्टेशन से करीब करीब 15-20 मिनट के दूरी में 108 शिव टेम्पल वहाँ भी है। और इस मंदिर को नवरत्न मंदिर के भी नाम से जाना जाता है। सुदूर अतीत में मंदिरों की देखभाल 12 पुजारियों द्वारा की जाती है। वे प्रतिदिन शिवलिंग की पूजा करते हैं। मंदिर की दीवारों पर रामायण और महाभारत के शिलालेख हैं। ऐसा कहा जाता है सफ़ेद शिवलिंग शिव के शांत और शांति रूप का प्रतीक है। काला शिवलिंग भगवान शिव का रुद्र या क्रोधित रूप है, ऐसी मान्यता है। वैकल्पिक रूप से भी यह भी माना जाता है कि सफ़ेद और काले शिव लिंग बाहरी दुनिया का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब ये अंदर की तरफ जो हम हैं वो अंदर की तरफ जा रहे हैं, जिसमें 34 टेम्पल हैं। ये अंदर का जो प्रांगण है ये आप देख सकते हैं।
तो इस तरीके से जो शिव काले शिव लिंग हो हैं, वो बाहरी दुनिया का प्रतिनिधित्व करते हैं। जिस दुनिया में हम रहते हैं वह पापों, दोषों और बलिदानों की दुनिया है, जिसमें अच्छे और बुरे दोनों कर्म शामिल हैं। और आंतरिक सफ़ेद शिवलिंग शुद्ध आंतरिकता का प्रतीक है। हृदय में, हृदय के बारे में सोचा और भगवान शिव के चरणों में समर्पित की गई प्रार्थनाओं के, के माध्यम से दर्द, गलत कार्यों को कम किया गया। जो भी ये है, यहाँ पर मंदिर अच्छी तरीके से रख रखाव में है और आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंडर में है, इसलिए इस मंदिर की इतनी सुंदर व्यवस्था है। यहाँ पर एक पेड़ बीच में लगा हुआ है, ये नया पेड़ है, शायद पुराना पेड़ होगा वो गिर गया होगा, नया पेड़ लगा है, जिसे आंवला, आंवला का वृक्ष, इस आंवले के वृक्ष को देवफल माना जाता है या ऐसा माना जाता है कि दुनिया में इससे सुंदर कोई फल नहीं है। तो इस तरीके से ये जो मंदिर है ये बहुत खूबसूरत, यहाँ आप एक दिन के लिए आ सकते हैं, घूम सकते हैं। इतनी सुंदर साफ सफाई, रख रखाव कि देखने लायक है। ये शिवरात्रि के समय में यहाँ पर बहुत भीड़ रहती है। श्रद्धालुओं के लिए जल की व्यवस्था यहाँ पर, और इस को मैं कवर करके बाहर की तरफ निकला और फिर वो एक बाहर का जो कैंपस है वो दिख रहा है, जिसमें 74 टेम्पल हैं वो दिख रहे हैं। अब इनको कवर करने के बाद ऐसा ही मैंने आप लोगों को बताया कि बर्दवान स्टेशन के पास भी 108 शिव टेम्पल है, उसकी भी एक दिन की मैं यात्रा करूंगा और उसको भी आप लोगों को बताऊंगा, दिखाऊंगा कि क्या चीज़ है और कैसी वहाँ पर स्थितियाँ हैं, परिस्थितियाँ हैं। तो ये मंदिर से बाहर निकला मैं और धीरे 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 बाहर की तरफ निकलते हुए एक साथ इतने शिव टेम्पल भारत में बहुत कम जगह पर मिलते। बगल में ही एक टेम्पल है, टेराकोटा का काम पूरे तरीके से है, इसको भी मैं कवर किया क्योंकि रोड के ही बगल में ही है, वहीं पर पास में ही है ये टेम्पल। और भी बहुत सारे हैं अम्बिका कालना में। यहाँ पर देखिए ये है रत्नेश्वर टेम्पल है, रत्नेश्वर टेम्पल है। इस पर सारी चीज़ों पे अक्षांश देशांतर वगैरह सब लिखा हुआ है।
ये एक उसी शिव टेम्पल के बगल में ही है, बस रोड क्रॉस करने के बाद ही ये टेम्पल है। तो सोचा कि क्यों ना इसको भी आ, मैं शूट करूं, तो इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया। इसके बाद नेक्स्ट एक और टेम्पल है, वहीं पर बगल में ही है। इस टेम्पल को भी देख लेते हैं। इसमें भी ये लगा हुआ है, ये देखिए, ये जलेश्वर मंदिर है। ये सारे के सारे मंदिर ये शिव के मंदिर हैं, उन्हीं के नाम का ये सब पर्यायवाची है। इस मंदिर को भी देख लेते हैं। देखिए ये खूबसूरतता अति प्राचीन, लगभग 300 वर्ष पुराना ये मंदिर। और ये जो शिव टेम्पल है वो लगभग 200 साल पुराना, लेकिन ये सारे मंदिर और भी प्राचीन हैं। ये पूरा का पूरा बाहर का व्यू, यहाँ पर बगल में ये शिव टेम्पल जो 108 शिव मंदिर हैं।